तो गाइस मैं आपको एक बार किचन से दिखाना चाहूंगा जैसे कि आप देख सकते हो यह एडवाइड की किचन है और इसमें हमने यहां पर हमने होब एरिया और यह कटलेरी के लिए यूज किया है इसमें जितने भी हमने इनोटेक चैनल यूज के यह को ब्रैंड के हैं और सारे के सारे सॉफ प्लोज आप देख सकते हैं तो गाइस जैसे कि आप देख सकते हो यह सिंक एरिया यहां पर दिया हुआ हमने धाय फिट एरिया में उसी के ऊपर हमने जीटी बीटी दिया सबसे पहले आपको दिखाने हमारे पूरी किचन में कहीं पर भी हैंडल नहीं है आप जेख सकते हैं इसली यहां पर ओपन करके अंदर होगे आपको जीटी बीटी और उसके ऊपर हमने आरो दिया हुआ है जैसे कि आपको दिखाना चाहूंगा ऐसे टच करेंगे तो यह आरो खिल जाएगा राम से इसली और इसी के नीचे आप देखोगे तो हमने प्रोफ आप पर काम करें तब अपर नीचे दिखाना जांगा मैं आपको यह हमने डिटरिजन ड्रैक दिया हुआ है और इसी के साथ हमने डश्ट विंग का भी दिया हुआ आपने आप देख सकते हैं और यहां पर कटले दीकले दिया हुआ है और यहां पर हमने डेकोरेटिव के लिए छे इंची का पार्ट बचा बचा हुआ था तो हमने इसमें कुछ भी आप प्रॉप्स वगए आप से सब्सक्राइब और यह सारे हैं आपके हैं अब आप उसे टच करना है और उसको प्रॉप खुल जागा अपने आपको इसी के सा क्रोश्टेट लांग दिया तो चिवनी के वार मिखाना चाहूंगा आपको एक बार इसमें सैंसर वली चिवनी लगी हुए आपको इसली आप कुछ भी कुकिंग कर सकते हैं और यह बंद करना हुआ तो गया आपको इधर के सेक्षिन दिखाना चाहूंगा एक बाइधर हम ने ओवन का दिया हुआ है उपर स्टैंड के साथ और यह आपको जब भी चोपिंग मगारा कुछ करना हो तो आमने इस वाल्डिंग अलब यह आपका इजनी फॉल्डिंग भरकर यहां पर यूज कर सकते हैं इसको जैसे कि किचन में ज्यादर काम अगर हो एरिये के लिए और इसी के मीचे हमने साइड में स्टोरेज के लिए यूज दिए है और इसी के साथ में यह विकर बास्केट दिए है आपका आलू इसे तूद दो